Very good evening friends, welcome you all on the channel share Bazaar dot com. तो दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टॉक के बारे में। एंड साथ ही गाइस ये स्टॉक जो है काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में बना हुआ था पिछले कुछ, अगर मैं बात करूँ 10 से 15 दिन के। एंड साथ ही गाइस इस स्टॉक के साथ में कई सारे जो है लीगल केस भी चल रहे थे। तो गाइस उससे रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन निकल के आई है। एंड साथ ही गाइस जिन इन्वेस्टर ने इस स्टॉक में जो इन्वेस्ट कर रखा है उनके लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ होने वाली है। एंड साथ ही गाइस जो न्यूज़ है वो उन इन्वेस्टर के लिए तो बिल्कुल भी आ, आ, खुश होने वाली नहीं है। उनको जो है काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होने वाली है आने वाले टाइम पर, जिस लोगों ने इस स्टॉक में जो होल्डिंग बनाए रखी हुई है या फिर जो लोग जो इस स्टॉक में अभी भी इन्वेस्ट करने की सोच, तो गाइस उन जो अभी भी सोच रहे हैं उनके लिए तो काफ़ी ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। तो गाइस इस वीडियो को आप बिल्कुल पूरा देखिएगा ताकि आपको जो एक एक इन्फॉर्मेशन क्लियर हो सके। एंड गाइस वो लोग तो ये वीडियो जरूरी देखेगा जिन लोगों ने जो है इस स्टॉक में इन्वेस्ट कर रखा है, क्योंकि मैं इसमें जो आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ जिससे कि आपको जो है काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि आखिर वो ऐसी इन्फॉर्मेशन है क्या। तो बेसिकली जैसा कि गाइस हम देख रहे हैं कि रोहित फेरोटेक लिमिटेड का जो शेयर है वो गाइस 28.55 पे चल रहा है और आज का आप देखे होंगे गाइस कि ये ट्रेड करना बंद कर दिया है। एंड बेसिकली गाइस आपको जो है अभी कल से जो है मार्केट में ट्रेड करता हुआ नहीं दिखेगा, इसकी वैल्यू जो है जीरो हो जाएगी। जी हाँ गाइस, आपके पास अब चाहे 10 शेयर हो, चाहे 1 शेयर हो, चाहे 1 लाख शेयर हो, चाहे 10 लाख शेयर हो, चाहे 1 करोड़ शेयर हो, चाहे 10 करोड़ शेयर हो, उनकी वैल्यू जो है गाइस अब जीरो हो जाएगी, क्योंकि अब ये कंपनी जो है मार्केट में ट्रेड नहीं करेगी, क्योंकि इसका जो लीगल केस चल रहा था गाइज उसका एक डिसीजन आया है जो कि मैं आगे आपको बताऊंगा कि इस डिसीजन में उन्होंने क्या बोला है। ठीक है, जो कि एन सी एल ए टी, अ, जो हमारा कोर्ट है, ट्रिब्यूनल कोर्ट है, वहां पर इनका जो है चल रहा था। ठीक है, तो उन्होंने क्या डिसीजन लिया गाइज ये मैं आपको बता देता हूँ। तो बेसिकली गाइस जो हमारा एन सी एल टी है उसने रिजोल्यूशन प्लान जो है क्लियर कर दिया है रोहित फेरोटेक का, जहां पर इन्होंने जो है इस स्टॉक में जो मंजूरी दे दी है और उन्होंने इसका रिजोल्यूशन प्लान भी क्लियर कर दिया है, जिसकी वजह से अब ये मार्केट में जो है ट्रेड नहीं कर पाएगा, क्योंकि इस कंपनी का अब जो एक्विजिशन हो गया है एक बड़ी एमएनसी कंपनी के साथ। और वो कंपनी कौन सी है गाइज वो मैं आपको बताऊंगा। बेसिकली गाइज क्या है कि हमेशा मर्जर में ऐसा नहीं है कि आपका जो शेयर, अ, एक से, अगर आपका जो रिजोल्यूशन प्लान होता है कि वो जो एक से दूसरी जगह पहुंचे, कई बार कई सारे केसेस होते हैं जो कि लीगली होते हैं, तो वहाँ पर कई सारे रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं जहाँ पर किसी भी कंपनी को जो बाध्य नहीं किया जा सकता कि उसकी इक्विटी को जीरो नहीं कर सकते हैं, राइट। तो ऐसा ही केस आपने पहले भी देखा होगा जिसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई थी, अगर नहीं देखी है तो आप देख लीजिएगा गाइज, जो सिंटेक्स के साथ में होता है, राइट। तो यहाँ पर इस शेयर के साथ में गाइज जो हुआ है, यहाँ पर भी इसके शेयर जो है जीरो हो जाएगा, यानी कि आपके पास जितनी भी होल्डिंग थी उनका जो प्राइस है वो जीरो हो जाएगा। क्यों हो जाएगा गाइज? क्योंकि उसका जो एक्विजिशन हो गया है एक दूसरी कंपनी के साथ में, ठीक है। क्योंकि ये रोहित फेरोटेक कंपनी जो है गाइज एक लॉस मेकिंग कंपनी थी जो पिछले कुछ समय से जो काफ़ी ज़्यादा लॉस बियर कर रही थी। तो यहाँ पर इनके पास जो कई सारा लोन था जिसको ये चुका नहीं पा रहे थे, जिसकी वजह से ऐसा हुआ है।
तो गाइस अब किस कंपनी के साथ टाई अप किया ये देखने के लिए आपको मैं बताऊंगा आगे किस तरीके से जो है आप इसमें क्या कर सकते हैं, लोग किस तरीके से अपना जो भी है, जो भी आपका माइंडसेट है उसको किस तरीके का रख सकते हैं, तो आप लास्ट तक देखिएगा। एंड साथ ही गाइस अगर आप उन लोगों में से जो, अ, काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों में रहते हैं, जिनको कोई स्टॉक समझ में नहीं आता है कि किस तरीके से वो जो इन्वेस्ट करें, एंड साथ ही गाइस अगर उनको लगता है कि, अ, उनको कोई स्टॉक है जिसमें वो इन्वेस्ट करना चाहते हैं लेकिन उनको प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिल पाया, तो गाइस आप मुझसे डायरेक्टली मेरे टेलीग्राम चैनल पर पूछ सकते हो। किसी भी तरीके का आपका डाउट है, मैं आपकी जितनी हेल्प हो सकती है आपकी हेल्प करूँगा, ठीक है, अ, ताकि आपके जो डाउट क्लियर कर सकूँ। एंड साथ ही गाइस अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है। तो बेसिकली दोस्त जो रिजोल्यूशन प्लान हुआ है वो 780 करोड़ का, का प्लान हुआ है जो कि Tata steel माइनिंग ने किया है, राइट। यानी कि या इस कंपनी को जो खरीदा गया जो Tata steel ने खरीदा है, एंड जितना भी, अ, रोहित फेरोटेक का, अ, वर्क था वो सारा जो है इसके अंदर आ जाए। तो गाइस इसके as per the resolution plan की बात करूँ जो 515 करोड़ ऑफर, अ, किए थे रोहित फेरो को फाइनेंशियल क्रेडिट को, क्रेडिटर को, एंड 164 करोड़ दिए गए equity capital in the company, and about trades 100 crore will provided to the trader, creditor, employees and for the cost of the running the insolvency process. तो यानी कि गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो किन किन को जो है पैसा मिलेगा और किन किन को जो है पैसा नहीं मिलेगा, ठीक है। 515 करोड़ जो है ऑफर किए गए रोहित फेरोटेक के फाइनेंशियल क्रेडिटर्स को, 164 करोड़ गए हैं इक्विटी कैपिटल को कंपनी के, एंड, एंड जो बाकी के 100 करोड़ रुपए हैं गाइज वो गए ट्रेडिटर, क्रेडिटर, एम्प्लॉइज को। तो यहाँ पर आप देख सकते हो। And Tata Steel Mining is set to acquire Rohit Ferrotech with the Kolkata bench of the N B NCLT National Company Law Tribunal on Thursday approving its rate 780 crore resolution plan for the bankrupt Ferralloy manufacturer under the insolvency and bankruptcy। यानी कि अब ये स्टॉक की ट्रेडिंग जो है गाइस बंद हो जाएगी, अब इसमें जो कोई भी ट्रेडिंग नहीं होगी। जिन लोगों को पैसा मिलेगा वो बस आज यहाँ पर मेंशन है। तो यानी कि इस स्टॉक की जो वैल्यू गाइस वो जीरो हो जाएगी, राइट। एंड साथ ही गाइस आप देख सकते हो गाइस कभी भी जो है किसी भी पेनी स्टॉक के पीछे अगर आप भागते हो तो गाइस सबसे पहले आपको वहां पर उसके जो फंडामेंटल एनालिसिस करना चाहिए, टेक्निकल एनालिसिस करना चाहिए। मैं आपको हर वीडियो में बोलता हूँ गाइस ये चीज़ क्यों, क्योंकि गाइस मैं जानता हूँ आप भी एक रिटेल इन्वेस्टर हैं, कभी मैं भी रिटेल इन्वेस्टर था। तो गाइस यहाँ पर आपको जो सबसे पहले जो चीज़ सीखनी है गाइस, आप किसी भी स्टॉक में पैसा लगाओ आपका हार्ड अर्न मनी होता है, तो आप ऐसे ही किसी के कहने पर आपको कोई भी पैसा इन्वेस्ट नहीं करना है। सबसे पहले आपको जो टेक्निकल एनालिसिस नहीं देखना आता कोई दिक्कत नहीं है गाइस, एटलीस्ट आप फंडामेंटल एनालिसिस तो आप कर ही सकते हो। आप ये सारी चीज़ें तो देख ही सकते हो कि कंपनी लॉन्ग टर्म में कैसा कर रही है, उनकी कौन से प्रोडक्ट आने वाले हैं, या कंपनी कोई लॉस में तो नहीं है, है ना। आप न्यूज़ में अपडेट रह सकते हो और आप उनकी वेबसाइट पे अपडेट रह सकते हो। गाइस इतना काम तो आप कर ही सकते हो किसी भी इन्वे-, जगह आप अगर अपना पैसा लगा रहे हो, राइट, है ना। अगर हम कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं तो गाइस सबसे पहले हम गारंटी के पूछते हैं ना, तो गाइस स्टॉक मार्केट में ऐसा कोई गारंटी नहीं होता है, लेकिन आपको यहाँ पर research करना जरूरी बनता है, ठीक है। तो आप जितना research करोगे गाइस उतना सक्सेसफुल होगे। अगर आप research नहीं करेंगे गाइस तो आपको कभी ना कभी एक दो बार प्रॉफिट हो जाएगा, लेकिन बा-, एट-, बाद में आपको जो है लॉस ही होगा, ठीक है।
तो गाइस यहाँ पर मैं बात करूँ आपको, आप देख सकते हो कंपनी का मार्केट कैपिटल तीन सौ पच्चीस करोड़ था। ये जो एक मिड कैप कंपनीज में आप कह सकते हो, लेकिन साथ ही इसका करंट प्राइस जो 28.6 है, जो कि अब गाइस किसी वैल्यू के नहीं रह गया है। एंड साथ ही हाई का जो इसका 59.2 था, लो इसका 1.30 था। एंड क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें तो गाइस आप देख सकते हो कि यहाँ पे कंपनी ने कहीं पर भी प्रॉफिट कराया ही नहीं है। 2019 से आप देखो 2019, 2020, 2020 क्लियरली गाइस आप देख सकते हो ये कंपनी जो है बहुत ही बड़ी लॉस मेकिंग कंपनी है, राइट। एंड साथ ही गाइस आप यहाँ पर कंपनी के balance sheet and profit and loss को गाइस आपको जो है कंटिन्यूअसली देखना है। क्यों? क्योंकि गाइस यहाँ से आपको पता चलता है कि कंपनी जो है किस तरीके का परफॉर्म कर रही है, कि कंपनी प्रॉफिट में है या कंपनी लॉस में है, है ना। बैलेंस शीट से आपको कंपनी के सारी चीज़ें पता कि कितना रिजर्व है, कितना उन पे कर्जा है, कितनी उनकी लायबिलिटीज हैं, कितने उनके पास एसेट्स हैं, कितना उनका इन्वेस्टमेंट है और किनके कितना उनके पास अदर एसेट्स हैं। तो ये सारी चीज़ें आप जो उनसे सीख सकते हो। तो गाइस एसेट्स का मतलब होता है कि हमारे पास जो चीज़ें हम अपने पास वो कुछ भी हो सकता है, वो हमारे पास कैश हो सकता है, वो हमारे पास कुछ भी हो सकता है। तो गाइस ये सारी चीज़ें हमारे मशीनरी हो सकती हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें हमारी एसेट्स में आ जाते हैं। एंड गाइस यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें लायबिलिटीज़ में आप देख सकते हो। अब गाइस यहाँ पर रिजर्व एंड सरप्लस की बात तो कंटिन्यूसली कंपनी जो माइनस two thousand nineteen, twenty, twenty one में आप देख सकते हो, ठीक है। एंड लॉन्ग टर्म बोरिंग में भी आप देख सकते हो कंपनी लगातार बोरो कर रही है। एंड गाइस आप शॉर्ट टर्म बोरिंग में भी देख सकते हो कितना चल रहा है, एक हज़ार एक सौ छियालीस, एक हज़ार एक सौ सत्ताईस, ये गाइस कंपनी पे कर्जे हैं, राइट। तो आप समझ सकते हो कि कंपनी के लिए जो कितना लॉस हो रहा था यहाँ पर। तो अब क्या है कि गाइस ये कंपनी को जो है Tata steel ने खरीद लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर Tata steel ने जो है खरीदा है इसको 617 करोड़ रुपए में। तो Tata Steel Mining Limited, a wholly owned subsidiary of the Tata Steel, has acquired a Calcutta based Rohit Ferrotech Limited, यानी Tata Steel Mining Limited company ने इसको जो है खरीद लिया है, ठीक है, जो कि इनके होली ओन्ड सब्सिडरी है Tata steel का। And guys the NCLT Calcutta bench pronounce the order on Thursday approving TSM. तो गाइस थर्सडे का जो है इसको अप्रूव कर दिया गया था और रिजोल्यूशन प्लान को भी इसके जो है कर दिया गया है, एंड ठीक है। एंड इसमें एडिशनल इन्वेस्टमेंट हो गाइस जो रेट एक सौ चौंसठ crore to revive Rohit Ferro which has operation in Bengal and Odisha. And यहाँ पे एक सौ चौंसठ करोड़ का इन्वेस्टमेंट भी किया जिससे कि वो जो दोबारा से ऑपरेशन जो स्टार्ट कर सकता है बंगाल और उड़ीसा में। क्योंकि कुछ दिन पहले अप्रैल की मैं बात करूँ गाइस तो यहाँ पे रोहित फेरो के जो उड़ीसा में जो भी चल रहा था ऑपरेशन उनको जो है बंद कर दिया गया था, ठीक है। एंड साथ ही गाइस जो lenders to the insolvent company आज जो इस कंपनी में जो लेंडर्स थे इंसॉल्वेंट के वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, पंजाब नेशनल बैंक है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, यूको बैंक है, केनरा बैंक है, एक्सिम बैंक है और बहुत सारे अलग बैंक्स भी हैं, ठीक है। जो कंपनी है गाइस उसने जो कई सारा लॉस भी बियर किया था। 2020 की मैं बात करूँ छः सौ उनासी करोड़ का, जहाँ पर उनका रेवेन्यू जो स्टूड हुआ था वो सात सौ अड़तीस point. Its manufacturing division are at Bishanpur, West Bengal and Jaipur, ठीक है। तो इस कंपनी के जो डिवीजन है और बिशनपुर में वेस्ट बंगाल और जयपुर में है, ठीक है। तो बेसिकली गाइज मैं यहाँ पर आपको एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ।
कभी भी गाइस आप किसी पेनी स्टॉक में इन्वेस्ट कर रहे हो तो सबसे पहले तो आपको ये देखना चाहिए कि वो कंपनी है क्या, आखिर वो कंपनी काम क्या करती है। और मैंने गाइस आज भी कई सारी वीडियो डाली है इन चीज़ों के ऊपर, है ना, कि कैसे कंपनियाँ जो है एड रन कर रही हैं, कई सारी, कई सारे ग्रुप ऑफ पीपल भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है गाइस, जो कि तो आपको किसी भी पेनी स्टॉक में इस तरीके से इन्वेस्ट नहीं करना है आंखें बंद करके, आपको जो उस पर प्रॉपर research करना है ताकि आपको जो किसी भी तरीके का लॉस ना हो, ठीक है। तो गाइज आज की वीडियो में हम बस इतना ही डिस्कस करेंगे, ठीक है। बाकी अगर आपको कोई भी किसी तरीके की दिक्कत है आप मुझसे गाइज पूछ सकते हो। एंड साथ ही गाइज अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको जो है किसी भी तरीके की कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। आपको जो रेगुलर अपडेट मिलती रहेंगी। एंड गाइज आपको कोई भी डाउट हो आप मेरे को यूट्यूब पर कमेंट बॉक्स में ही पूछ सकते हो और आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी मुझे मैसेज कर सकते हो। Thank you so much guys, and do not forget click the subscribe button and hit the bell icon. Thank you guys.